कहने को तो छोटे छोटे tips हैं, लेकिन आपका काम बहुत ही आसान करने वाले हैं। कोई भी tips पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं और चैनल में हमारे बने रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मैं आपको ऐसी वीडियो लाती रहूँगी। पहला hack सैलड को लेकर के है। जब भी हम काटते हैं तो छोटे बड़े पीस में कट जाते हैं, यानी कि मोटे और पतले पीसेस में कट जाते हैं। तो उसके लिए मैं आपको एक Jugad बताने वाली हूँ, जिसकी मदद से आप बराबर काट सकते हैं। तो इस तरह से मैंने पहले जो डंठल वाला हिस्सा होता है और पिछला वाला हिस्सा होता है उसको मैं नाइफ़ की मदद से कट कर दूँगी। और इस तरह से हमें दो फोर्क लेनी है और इस तरह से दबा करके इसके अंदर कुचल देना है। अब इस तरह से लगाने के बाद नाइफ़ की मदद से हमें जो फोर्क के अंदर ये निशान है, ये बस इनके अंदर डाल डाल करके हमें इस तरह से कट कर लेना है। और आप देखेंगे इतने बढ़िया से कट कर रेडी हो जाते हैं कि देखने में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं और खाने में तो अच्छे लगते ही हैं। अगर इस तरह से आप सैलड को काटेंगे तो आपके घर आने वाले मेहमान आपसे पूछेंगे कि आपने इसे किस तरह से कट किया है और आपकी तारीफ़ करने में बिल्कुल भी नहीं थकेंगे। तो आप भी इस तरह से एक बार कट करके ज़रूर देखिएगा और आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये किस तरह से कट होकर के निकल के आते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए, ये hack पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट tips को देख लेते हैं। सूजी तो हम सभी के यहाँ लाते हैं, हलवा बनाते हैं, कोई लड्डू बनाता है और कोई इसे रवा भी बोलता है। तो इसको जब भी हम लाते हैं और लाने के बाद एक बार इसको मैंने पैकेट अगर खोल दिया तो उसमें इतने छोटे छोटे महीन कीड़े पड़ जाते हैं जो कितना भी छानो वो नहीं निकलते हैं। तो इसके लिए भी मैं आपको एक hack बताने वाली हूँ, जिससे आप सालों साल इस सूजी को स्टोर कर सकते हैं। सूजी एक्सपायर हो जाएगी लेकिन इसमें कीड़े बिल्कुल नहीं पड़ेंगे। तो इसके लिए कुछ भी नहीं करना है, बस सिर्फ क्या करना है, आपको इसको फ्रिज में रख देना है, आपके कीड़े कभी नहीं पड़ेंगे। नेक्स्ट tips हमारे इस तरह से फ़ोटो फ्रेम को लेकर के, जब भी हम फ़ोटो फ्रेम दीवार में लगाते हैं तो वो कभी आड़ी और तिरछी हो जाती है और उसके लिए हम कितना भी करें और जब उसको लगाने के बाद दूर से देखते हैं तो कहीं इधर से टेढ़ी तो कहीं उधर से टेढ़ी हो जाती है। तो इसके लिए मैं वही एक बढ़िया सा hack आपको बताऊंगी जो आप अपने अकॉर्डिंग इसको फिक्स कर सकते हैं। मान लीजिए ये दीवार है और उसमें आपको इस तरह से टांगनी है, तो अब सवाल ये उठता है जब हम इसको इस तरह से टांगेंगे तो कील हमें किस जगह पर लगानी है जिससे ये बढ़िया अच्छे से बराबर टंगने में आए। तो समस्या बस यही होती है कील टांगने के लिए। तो उसके लिए हमें क्या करना है जिससे ये अच्छे से बराबर टंग जाए। तो बस क्या करना है, कोई कलर ले लीजिए या इस तरह से नेल पेंट ले लीजिए, है ना, और इसको फ़ोटो फ्रेम को हमें क्या करना है, उल्टा कर लेना है।
इस तरह से उल्टा करने के बाद जिस जगह से हम इसको टांगते हैं, ये टांगने वाला जो निशान बना होता है, और इस जगह पर हमें इस कलर को लगा लेना है। तो अगर कलर है तो कोई कलर लगा लीजिए या फिर नेल पेंट लगा लीजिए, कुछ भी ऐसा लगाइए कि वो दीवार में जाके लग जाए। तो ये जो होल है, होल के ऊपर जो ये निशान बना हुआ है ना, बस होल के सामने ही आपको लगाना है। तो मान लीजिए हमने इसे इस तरह से लगा लिया, ठीक। अब इस तरह से हमें फ़ोटो फ्रेम को पकड़ लेना है और ये दीवार है और हमें इस जिस सिधाई में टांगना है उस सिधाई में हमको इस फ्रेम को लेकर के जाना है और दीवार में अभी बिल्कुल नहीं छुआना है। बस आपको दिशा फिक्स कर लेनी है कि हमें किस दिशा में लगानी है। जिस दिशा में लगाना बस उस दिशा में रख करके इसको थोड़ी देर के लिए इसे दबा दीजिए। जो मैंने नेल पेंट लगाई थी उसका निशान इस तरह से दीवार में छप करके आ जाएगा। यहाँ पर नेल पेंट लगाई थी मान लीजिए, तो इसका निशान छप करके यहाँ दीवार में आ जाएगा। अब यहाँ पर अपना मनचाही कील जिस तरह से गाड़नी हो कील को गाड़ लीजिए और उसके बाद इसमें इसको टांग दीजिए। है ना बढ़िया Jugad. इस तरह से आप भी अपनी फ़ोटो फ्रेम को इस तरह से अच्छे से मनचाहे तरीके से टांग सकते हो। ये देखिए, तो उम्मीद करती हूँ ये भी tips ज़रूर पसंद आया होगा। इनमें से कोई भी tips पसंद आए तो एक लाइक और एक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब अगले tips की तरफ बढ़ते हैं। जब भी हम चावल बनाते हैं तो कभी-कभार धोखे में क्या हो जाता है कि चावल में हम पानी डालना डालते तो हैं लेकिन थोड़ा कम हो जाता है। इस वजह से हमारे चावल जल जाते हैं और जलते तो हल्के फुल्के ही हैं लेकिन उनमें से अजीब सी स्मेल आने लगती है और जो वो खाने के लायक नहीं बचते हैं। तो इसके लिए भी एक जुगाड़ है जो आपको फॉलो करना है। तो यहाँ पर हमें ले लेना है प्याज और प्याज को इस तरह से हम छील लेंगे। चलिए मैं छील लेती हूँ और फिर उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ। इस तरह छीलने के बाद आपको इस चावल के अंदर दबा देना है। इस तरह से जगह बना करके और चावल के अंदर इस तरह से दबा दीजिए। जो भी जले की स्मेल है वो सारी छूमंतर हो जाएगी और अब चावल आपका अच्छे से चावल को खा सकते हैं, नहीं तो हम इसको फेंकने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इनमें से कोई भी tips पसंद आए तो एक लाइक हमें ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नए।